दोस्तों, बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता धर्मेंद्र और हेमा की बेटी ईशा का हाल ही में भरत तख्तानी के साथ तलाक हुआ है। ईशा के तलाक की खबर ने सबको हैरान कर रख दिया था। बारह साल की लंबी शादी का इस तरह से खत्म होना ईशा के परिवार और फैंस के लिए काफ़ी ज़्यादा दुखद रहा, लेकिन इस रिश्ते के खत्म होने का सबसे ज़्यादा असर ईशा के पिता धर्मेंद्र पर पड़ा है। बेटी का घर टूटने से वे काफ़ी ज़्यादा दुखी हैं। वे चाहते हैं कि ईशा अपने इस फैसले के बारे में एक बार फिर से सोचे। बॉलीवुड लाइफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक धर्मेंद्र की परिवार के एक करीबी सूत्र ने बताया, उनकी बेटी ईशा तलाक के अपने फैसले पर दोबारा विचार करे। कोई भी माता-पिता अपने बच्चों के परिवार को टूटते हुए देखकर खुश नहीं हो सकता, लेकिन वे चाहते हैं कि उसे इस बारे में दोबारा सोचने की क्या ज़रूरत है। ईशा और भरत की दो बेटियां राध्या और मिराया हैं। दोनों ही बच्चे अपने नाना नानी के बेहद करीब हैं। ऐसे में माता पिता के अलग होने से बच्चों पर बहुत बुरा असर पड़ता है, इसलिए अगर शादी को बचाया जा सकता है तो ऐसा करना चाहिए। आपको बता दें कि ईशा देओल और भरत तख्तानी ने साल 2012 में शादी की थी। दोनों की शादी को 12 साल हो चुके हैं। इतने साल साथ रहने के बाद उनके तलाक के अनाउंसमेंट ने सबको सरप्राइज कर दिया था। ईशा और भरत की दो बेटियां राध्या छः साल की और मिराया चार की है। कपल ने एक स्टेटमेंट जारी कर अपने तलाक का अनाउंसमेंट किया था। उन्होंने कहा था, परस्पर और सौहार्दपूर्ण तरीके से अलग होने का फैसला किया है। हम आपसी सहमति से अलग हो रहे हैं। हमारे लिए हमारी बेटियां प्रायोरिटी रहेगी। हम इस बात की सराहना करेंगे हमारी प्राइवेसी का सम्मान किया जाए।